नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, हरे कृष्ण। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, हरे कृष्णा। मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ जया एकादशी की व्रत कथा। माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को जया एकादशी कहते हैं। श्री कृष्ण जी बोले, हे धर्मपुत्र, माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम जया है। इसका महात्म्य पद्म पुराण में ऐसे लिखा है। एक समय स्वर्गपुरी में इंद्र के सामने गंधर्व गान कर रहे थे, अप्सराएं नृत्य कर रही थी। उनमें एक पुष्पावती नामक गंधर्व की स्त्री और माल्यवान नामक मालिन का पुत्र भी था। यह दोनों परस्पर एक दूसरे पर मोहित थे। काम के सेवक को महाअंधा कहते थे। उन्हें यह विचार न रहा कि इंद्र की सभा में श्राप मिल जाएगा। परस्पर दोनों की दृष्टि लड़ने लगी। माल्यवान तो दीवाना होकर गाना भूल गया और पुष्पावती पगली बनकर नाचने का ताल भूल गई। देवराज ने देखकर क्रोध किया और कहा, तुम दोनों पिशाच योनि में को प्राप्त करो। भरी सभा में अपमान करने वाले को ऐसा ही दंड दिया जाता है। अपवित्र जल और जल अपवित्र जल और अपवित्र भोजन तुम्हारे योग्य है। ऐसा कहकर स्वर्ग से गिरा दिया। स्वर्गारोहण मार्ग द्वारा बद्रीनाथ में आए। यदि पापियों के देश को जाते तो खाना पीना मनमाना मिलता, परंतु पाप से शीघ्र उद्धार न होता। इस कारण उन्होंने तपोभूमि पर निवास किया। कष्ट पाकर जीवन के उदास जीवन से उदास हो गए। एक दिन भूख हड़ताल कर दी। रात्रि को बद्रीनाथ के गुण गाकर व्यतीत किया। प्रातः काल हुआ तो उनके पिशाच योनि छूट गई। स्वर्ग में विमान आए और उन्हें ऊपर चढ़ाकर कहा, कल जया एकादशी का दिन था। आपने भूल भूख हड़ताल कर दी और रात्रि जागरण कर प्रभु का गुण गुणवाद किया। उसके प्रभाव से हम आपको स्वर्ग में लिए जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी जया एकादशी की व्रत कथा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। मिलते एक नई वीडियो के साथ, तब तक राधे राधे, हरे कृष्णा और आप सभी को जय माता दी।